एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई kanji vada की रेसिपी। कांजी वड़ा राजस्थान की बहुत ही पॉपुलर डिश है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। कांजी वड़ा में जो ये पानी यूज़ होता है डाइजेशन में बहुत हेल्प करता है और पेट में ठंडक पहुंचाता है। तो गर्मी में इसे ज़रूर बनाइए और इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये मैंने एक कप उड़द दाल ले रखी है और इसको ओवरनाइट सोक करके रखा था और अभी इसको ग्राइंड करना है। ग्राइंड करते वक्त हमें इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। तो ये हमारी दाल ग्राइंड हो गई है और इसको अभी फेंटना है। आप चाहे तो इसे मूंग दाल में भी बना सकते हैं, चाहे आप हाफ हाफ रेशो भी ले सकते हैं उड़द दाल और मूंग दाल का। दोनों दालों में ये बन जाता है बहुत ही अच्छे तरीके से। और इस तरह से मैंने दस मिनट तक पूरा फेंटा है ताकि इसमें अच्छे से एयर पॉकेट बन सके और एक ही डायरेक्शन में गैस हमने फेंटना है इसे, ताकि हमारे जो वड़े हैं वो बहुत ही अच्छे फूले फूले से बने। और बस इस तरह से हमने दस मिनट तक फेंटा है और देखो दाल का कलर हमारा चेंज हो गया है। अभी इसे हमने पानी में डाल के एक बारी चेक करना है। तो इसको मैं थोड़ा सा और फेंट लेती हूँ और फिर पानी में डाल के हमने चेक करना है। तो अभी हमने एक कटोरी में पानी ले लिया है। अभी इसे चेक करेंगे, अगर ये तैरने लगेगा तो समझ लीजिए कि आपका जो वड़ा है बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी होने वाला है। बैटर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। तो स्वाद अनुसार आप नमक डाल लीजिए। अब एक छोटी चम्मच हमने जीरा लिया है, एक छोटी चम्मच हमने जीरा पाउडर लिया है। अब इसको एक ही डायरेक्शन से फिर से मैं फेंटूंगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी सारे मसाले। तो इस तरह से सारे मसाले अच्छे से हमने मिक्स कर लेने हैं। देखिए दाल कितनी अच्छे से फूल गई है, फेंटने पे एकदम फ्लफीनेस आ गई है इसमें बहुत अच्छे से। तो इस तरह से हमने फेंटना है। अब हाथ में आप पानी लगाइए और मैं जो बीच में जो वड़ों में छेद होता है वो वाले वड़ों की शेप बना रही हूँ। हमने पकोड़े वाली जो शेप है वो भी बनानी है और इस तरह से मैं बना रही हूँ। तो ये आप देख लीजिए इस तरह से बनाना होता है। हाथ में थोड़ा सा पानी लगाइए और एक लोई के हिसाब से आप जितना भी आपको साइज़ में बड़ा चाहिए वड़ा उस हिसाब से आप लीजिए और इसमें उंगली की सहायता से बीच में छेद कर दीजिए। और जो हमारा ऑयल गर्म हुआ है वो मीडियम फ्लेम पे है और इसे इसी तरह से फ्राई करना ताकि अंदर तक पके। तो गैस की जो फ्लेम होती है वो मीडियम ही हमें रखनी है ताकि ये अंदर तक पक जाना चाहिए, वरना अंदर से कच्चा रहेगा और ऊपर से कलर चढ़ जाएगा। तो इस तरह से हमने नहीं बनाना है। ये देखिए वड़े कितने अच्छे से बन के रेडी हो रहे हैं गाइस। तो इसी तरह से हमने सारे वड़ों को रेडी करना है। आप ये और देख लीजिए मैं किस तरह से हाथ में पानी लगा के बना रही हूँ। ये देखिए, देखिए हाथ में पानी कम हो गया तो फिर से मैं पानी ऐड कर रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से बन के रेडी हो गया है। ये देखिए, तो ऐसे सारे वड़े आप रेडी कर लीजिए।
ये देखिए, इसे बनाना बहुत ही आसान है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है कि आपसे नहीं बनेगा, आसान है। आप बना सकते हैं आराम से अपने घर पे और सबको एंजॉय करा सकते हैं। तो इसे इस तरह से फ्राई करना है आप अच्छे से। ये थोड़ा हमने मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, तो थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है इसे फ्राई करने में, लेकिन अच्छे से परफेक्ट बन के रेडी हो तो बनाने में भी अच्छा लगता है और खिलाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से आप करिए। ये देखिए फ्राई होके बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो अभी हमने इसे एक अलग प्लेट में रख देना है और और भी बड़े रेडी करना है। अभी जो पकोड़े स्टाइल में हम जो बनाते हैं वो सिंपल में बना रही हूँ, थोड़े इस तरीके से, थोड़े उस तरीके से, तो दोनों टाइप के हमने बना लिए हैं और इसे भी फ्राई करके हमने निकाल लेना है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से फ्राई कर लिया है हमने। अब पूरा एक प्लेट में हमने निकाल लेना है। तो वड़े बन के पूरे रेडी हो गए हैं। तो दो तरीके की शेप दी है हमने और पूरे एक, अब एक अलग बर्तन में मैंने एक लीटर पानी लिया है। ये गुनगुना वार्म वाटर है, गुनगुना पानी है। तो एक चम्मच मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है और एक छोटी चम्मच मैंने नमक डाला है। और ये कम से कम एक लीटर पानी है, तो इसको हमने दस मिनट के लिए डिप करना है सारे वड़ों को, ताकि इसमें सॉफ्टनेस आ जाए। ये देखिए, अब एक से डेढ़ लीटर पानी और लेना है एक अलग पतीले में और उसको पूरा उबालना है और उसको ठंडा करना है। अब ये मसाला मैं रेडी कर रही हूँ। तो दो चम्मच हमने पीली सरसों लेनी है, आधी चम्मच हमने राई लेनी है अपने घर की, और आधी चम्मच हमने लेनी है अजवाइन, और दो से तीन हमने लाल मिर्च लेनी है। और बस इसको हल्का सा खुशबू आने तक फ्राई मतलब भूनना है हमने। अब वन फोर्थ टी स्पून हमने हींग लेनी है और इसे भी अब हमने भून लेना है। तो ये हमारा मसाला बन के गाइस रेडी हो जाएगा। इसको जस्ट खुशबू आने तक भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और जो गैस की फ्लेम है वो एकदम कम ही रखनी है। तो इसे ठंडा होने के लिए मैंने रख दिया था और अब इसको हमने इस मसाले को ग्राइंड करना है। अब ये जो पानी हमने गर्म किया किया था एक से डेढ़ लीटर, वो ठंडा हो गया है। तो हाफ़ टी स्पून हमने हल्दी डालनी, एक छोटी चम्मच हमने काला नमक डाला है, हाफ़ टी स्पून हमने रेगुलर नमक डाला है, या स्वाद अनुसार आप डाल दीजिए। अब जो ग्राइंड किया वो मसाला है वो डाल दिया है हमने। तो ये पानी बन के रेडी हो गया है गाइस। ये देखिए, इसको अच्छे से हम चला लेंगे चम्मच की सहायता से, अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे।
और एक चम्मच हमने सरसों ऑयल डाला है। सरसों ऑयल चाहे तो आप स्किप भी कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर दीजिए। मैंने इसमें एक चम्मच सरसों ऑयल डाला है, इसमें अच्छा सा अचार सा टेस्ट आता है। और इसे फर्मेंटेशन के लिए अब मैं धूप में रख रही हूँ, तो आप एक दिन के लिए पूरा धूप में रखें। और ये फर्मेंटेशन इसमें हो गई है, तो मैं अभी इसे बाहर से मैं लेके आई हूँ धूप में से। और अभी इसमें देखिए अब इसको प्रिपेयर करेंगे हम। ये देखिए, तो ये मैं इसे सर्व कर रही हूँ। तो एक मैंने बाउल में सारे वड़े ले लिए हैं और वो पानी डाल दिया है कांजी वाला, और इस तरह से पूरा वड़ों को डिप कर दिया है हमने। और ये देखिए कितना अच्छा। अब गार्निशिंग के लिए मैंने थोड़े से बूंदी लिए हैं और थोड़ा सा मैंने कोरिएंडर लीव्स लिया है, धनिया के पत्ते लिए हैं। तो इस तरह से आप गार्निशिंग कर दीजिए और आप इंजॉय करिए। तो बन के गाइस kanji vada बहुत ही परफेक्ट रेडी हुआ है और कितना tasty सा लग रहा है खाने में। तो गाइस आप इसे इंजॉय करिए और रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you, enjoy करें। नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं। Bye bye. Bye.